Prevalence and Comorbidity of Bipolar Disorders Now we will see कि इसका Prevalence Rate जो है वो जनरल पॉपलेशन में और चिल्डरन और अडॉलसंस में कितना है इसके साथ सथ हम ये भी देखेंगे कि कौन से ऐसे डिसॉर्डर हैं जो इंजाइटी डिसॉर्डर हैं या सबसेंस जूस डिसॉर्डर हैं जो कि इसके साथ को अकर कर सकते हैं So here we will go with the prevalence तो 1 to 3% जो है वो यूद के अंदर और especially adolescents के अंदर जो है वो देखने में इसका Prevalence Rate आया है 12 month Prevalence Rate जो है 11 countries में वो रेंज कर रहा है 0.0 से 0.6% तक ठीक है Lifetime Male to Female Prevalence जो है वो 1.1 to 1 है ठीक है यानी male के अंदर slightly higher है फिर जो 12 month Prevalence है internationally that is 0.3 और जो अमेरिका में है that is 0.8% जो है वो रेपोर्ट की गई है तो अगर आप Prevalence Rate देखें तो it is like not very high but yes in a decent जैसे आप कहते हैं Prevalence Rate जो है वो इसमें प्रिवेल कर रहा है यह disorder जो है वो general population में प्रिवेल कर रहा है then we will talk about the co-morbidity co-morbidity की जब हम बात करते हैं तो यह देखा गया है कि जो bipolar disorder है उसमें anxiety disorder जो है वो certain time coexist करता है जिसमें social anxiety हो सकती है जिसके अंदर जो है phobias हो सकते हैं जिसमें generalized anxiety disorder हो सकती है तो sometime bipolar disorder के साथ anxiety disorder जो है वो प्रिवेल करता है इसके साथ-साथ ADHD जो है उसके भी co-occurrence है तो इसलिए adolescents में या children में आपने इस बात का भी धियान रखना है कि जो symptoms उस बच्चे के अंदर आ रही हैं यह कहीं hyper activity की या attention deficit की तो problems नहीं हैं तो अगर तो उसके mood के अंदर disturbance के बगएर भी उसको इस तरह के features आते हैं तो आप उसे ADHD का जो feature है वो आप दे सकते हो ठीक है तो आपने इस चीज़ को दिहान में रखना है कि उसे ADHD का problem तो नहीं है उसके साथ-साथ जो disruptive impulse controller conduct disorders हैं वो भी इन बच्चों के अंदर देखने में आते हैं तो आपने ये भी दिहान रखना है ये जिस तरह हम कहते हैं कि बहुत ऐसे conduct issues हैं जिसमें aggression है, impulsivity है और कोई भी ऐसी चीज़ जो के आपको लगे कि ये behavioral problems हैं और उसको वहां पे भी address करना चाहिए या वो गो मुबिट हो रही है। इसके साहथ साथ mood disorder के साथ साथ तो आपने जो है किसी इसका भी धियान रखना है कि कोई disorders तो नहीं है। इसी तहां substance use disorder जो है sometime वो भी co occur करता है तो अगर किसी बचे के अंदर substance use disorder जो है वो भी co occur कर रहा है तो आपने उसका भी अलग से जो है उसको diagnosis देना है तो that is called as co-morbidity तो जब भी आपने bipolar disorder का कोई भी client आपके पास आए either with one, either with two आपने co-morbidities जो है वो चेक करनी है कि उस client के अंदर either exist करी है या नहीं करी है Thank you